Hey guys, good morning. So काफ़ी दिनों बाद welcome back to my channel again. तो काफ़ी लेट उठी हूँ मैं, क्योंकि रात भर मैं लेट तक जगती हूँ। तो चाय पी के भरपूर जोश के साथ मैं हो गई हूँ रेडी। अब बस जाना है पढ़ाई करने। बट uh, मैं सोची कि चलो थोड़ा बाहर देख आती हूँ। बाहर आज मौसम देखो कितना बढ़िया बना है। सोच रही हूँ कब यार कब बारिश आ जाओ, बस बरस जाओ, इतने काले बादल है। बट लगता है एल नीनो इफेक्ट के कारण ये होने से रहा। तो अब मैं आ जाती हूँ रूम में एंड uh, शुरू करती हूँ वही अपने इकोनॉमिक्स के साथ, क्योंकि इन दिनों मुझे इकोनॉमिक्स के साथ बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो चुका है, क्योंकि मुझे पढ़ने में बहुत मज़ा आ रहा है। I was not an economics student, but जब आप पढ़ने लगते हो, एक साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट इकोनॉमिक्स पढ़ रहा है, सो दैट इज़ समथिंग, मैं क्या ही बोलूँ, मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा है।
ऐसे देश थे, बहुत सारे ऐसे देश थे किसी को कम्युनिस्ट नजर आता था, तो किसी को कैपिटलिस्ट नजर आता था। दुनिया भर के देशों में एक हारमोनियस कल्चर नहीं था।
तो इकोनॉमिक्स ख़त्म करने के बाद नाउ इट्स टाइम कि मैं अपना बीपीएससी की प्रिपरेशन में फिर से वापस आ जाऊँ, क्योंकि बीपीएससी का एग्ज़ाम फिर से आने वाला है and it's on thirtieth of September I guess, 69th BPSC and preliminary exam भी है। सो, उसके प्रिपरेशन भी काफ़ी ज़ोर शोर से चल रही है। सो, अभी मैं स्टार्ट करूँगी with Bihar polity. Bihar specific polity होगा एंड uh, मुझे एक uh, बहुत अच्छा पीडीएफ मेरे हाथ लगा है फॉर द प्रिपरेशन। अगर आपको भी चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं अपने पीडीएफ, uh, मैं इस पीडीएफ को अपने Telegram Channel में शेयर कर दूँगी। Let's go. तो ये रहा मेरा बीपीएससी का सेटअप, आप देख सकते हो यही है वो पीडीएफ जो मुझे कल मिला था। एंड ये बहुत ही मुझे, मैं इस पीडीएफ को गो थ्रू की and I found it really helpful. इसमें बिहार स्पेसिफिक सारे इन्फॉर्मेशन है एंड दोनों लैंग्वेज में है, आप देख सकते हो, एक तरफ इंग्लिश में है, एक तरफ हिंदी में है।
So currently I was going through my past BPSC paper जिसका एग्ज़ाम मैंने ट्वेल्थ फेब को दिया था एंड uh, मुझे ये दिख रहा है कि ठीक है क्वेश्चन इजी ही थे बट स्टिल uh, जैसे कि पैटर्न एंड ट्रेंड बदल रहे हैं, जैसे कि very recent example of disastrous UPSC 2023 prelims, उसके बाद से ऐसा फील आ रहा है कि uh, आपको इन डेप्थ नॉलेज अगर किसी भी सब्जेक्ट का नहीं है तो आप उस क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर ही नहीं सकते हो। आपको आइदर वो क्वेश्चन आपका रॉन्ग होगा या आपको उसे छोड़ना पड़ेगा एंड ये रिस्क तो नहीं ले सकते। सो, उसके लिए इन डेप्थ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। So here I am studying BPSC का जो पॉलिटी का पार्ट है उसके लिए सिर्फ बिहार स्पेसिफिक, uh, सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ लक्ष्मीकांत पढ़ना है, बट बिहार स्पेसिफिक रिलेटेड भी बहुत ज़्यादा नॉलेज लेके जाना है, स्पेशली डिस्ट्रिक्ट रिलेटेड नॉलेज जो होते हैं उससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं। हर डिस्ट्रिक्ट को अलग-अलग आपको पढ़ना होगा।
क्योंकि कुछ भी ये लोग क्वेश्चंस डाल देते हैं। एंड uh, साथ ही साथ पॉलिटी का जो लक्ष्मीकांत का पार्ट है उसे तो स्केप करना बिल्कुल ही वर्जित है, कर ही नहीं सकते, नो चॉइस। सो दोनों का जो प्रिपरेशन होगा वो अलग-अलग होगा। आपको स्टेट वाइज अलग करना, आप किसी भी स्टेट से हो अपना स्टेट पीसीएस का पॉलिटी सेक्शन अलग से पढ़ो एंड अपना, अ, जो मेन पॉलिटी है ओवरऑल जो इंडिया का पॉलिटी, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसे अलग से देना है। सो ऑफकोर्स पीसीएस में थोड़ा ज़्यादा बर्डन हो जाता है, पीपल थिंक कि वो ज़्यादा ईजी है but it's not the thing. So यहाँ पे एक्स्ट्रा मेहनत है, सो करते हैं इस मेहनत को।
तो पढ़ाई के साथ साथ इक्वली इंपॉर्टेंट है जिम, एंड मैं जा रही हूँ जिम करने। सो मिलती हूँ रेस्ट ऑफ द डे वहाँ पे स्पेंड करती हूँ एंड फिर वहाँ से आके अपने डे को कंटिन्यू एंड प्रोडक्टिव बनाने का कोशिश करती हूँ। सो ये रहा मेरा gym. Now let's go up. तो घर आने के बाद मन किया मुझे मेरा फेवरेट वेब सीरीज़ असुर देखने का, असुर पार्ट टू, जिसे लगता है आठ एपिसोड कंप्लीट करने में मुझे आठ सौ साल लग जाएँगे, बट वो कंप्लीट होगा नहीं। बट उसके बाद इमीडिएटली एक एपिसोड के बाद मैं शुरू कर देती हूँ अपना न्यूज़पेपर देखना, क्योंकि आज मैंने न्यूज़पेपर नहीं देखा था सुबह। So this is the newspaper and uh, मुझे ये मैं ऑनलाइन ही न्यूज़पेपर रीड कर लेती हूँ, बट अगर मैं लाइब्रेरी जाऊँ तो वहाँ पे मैं ऑफलाइन भी प्रेफर करती हूँ। सो, आज के न्यूज़ में जो भी इम्पोर्टेंट है वो बस पढ़ना है।
So as it is said, sharing is caring. तो जो भी पूरे दिन में मैं सीखती हूँ, अ, मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ ताकि हमारा ये बॉन्ड बना रहे और हमारा जो प्रिपरेशन है वो साथ-साथ होता रहे। सो, मैं लेकर आई हूँ फाइव ऐसे टॉपिक्स इकोनॉमिक्स के जो यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड मैक्सिमम टाइम यही से क्वेश्चंस भी आते हैं। आपको विश्वास नहीं होता तो आप चेक कर लेना, बट फिलहाल आप इसे नोट डाउन कर सकते हो। मैं टॉपिक्स के नाम बता देती हूँ, you just jot it down. So the first topic is GDP. See, this is the sticky note, मैंने इस पे लिख रखा है। Okay, so the first topic is GDP and national income. Now the second one is money and banking. Third one is government budget या फिर फिस्कल पॉलिसी, आप स्लैश करके लिख सकते हो गवर्नमेंट बजट और fiscal policy. The fourth one is BOP.
international organizations and foreign exchange, that is forex. And the fifth one is the most important one, that is the government schemes. 80% of the questions are from these government schemes. आप चाहो तो इन गवर्नमेंट स्कीम्स को अलग से कॉपी बना के भी लिख सकते हो। ये मेरा भी प्लान कुछ ऐसा ही है, मैं सारे स्कीम्स जो भी मुझे दिखते हैं उन सबको अलग-अलग करके लिख लेती हूँ ताकि वो, अ, फाइनल रिवीजन के समय बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। सो एवरी डे अगर आप कुछ नया सीखते हो तो आप भी शेयर कर सकते हो कमेंट सेक्शन में, एंड मैं जो सीखूंगी वो मैं आपसे शेयर करूँगी। So that's all for today guys. We'll meet you in the upcoming vlogs. Till then, if you like my, uh, content, then do subscribe and like, share and comment.